नमस्कार, जनता टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रितेश कुमार गौतम। और अब वक्त हो चला है अपना प्रदेश Uttar Pradesh का। इंडिया गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर तनातनी दिखाई दे रही है। इन सबके बीच BJP प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी का भी बयान आया है। उन्होंने कहा कि गठबंधन के नेता खुद ही आपस में उलझे हुए हैं, ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा कि किसे कितनी सीट मिलेगी।
अब आपको ध्यान होगा जब विधानसभा चुनाव थे तो वो 403 से ज्यादा सीटें जीत रहे थे। तो सपने देखने का अधिकार सबको है, samajwadi party को भी है, लेकिन ये बेमेल और बेवैचारिक गठबंधन है।
प्रयागराज के म्यूजियम में अत्याधुनिक azad gallery का राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उद्घाटन कर दिया और इसके साथ ही राज्यपाल ने चंद्रशेखर आजाद की मूर्ति और सेंगोल की प्रतिकृति का भी अनावरण किया। हमारे संवाददाता SM Aamir की ये खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
राज्यपाल आनंदीबेन पटेल प्रयागराज पहुंची हैं, जहां पर उन्होंने इलाहाबाद संग्रहालय में azad gallery का जहां पर इनॉग्रेशन किया है और साथ ही उन्होंने चंद्रशेखर आज़ाद की प्रतिमा का भी अनावरण किया है। हम आपको दिखा रहे हैं इस प्रतिमा का उन्होंने आज अनावरण किया है और इलाहाबाद संग्रहालय में azad gallery बनाई गई है, जहां आज राज्यपाल आनंदीबेन पटेल पहुंची थी और इस गैलरी का उन्होंने अनावरण किया है। इसी गैलरी में चंद्रशेखर आज़ाद की पिस्टल, जिससे उन्होंने अपने आप को गोली मारी थी, जिसे बमतुल बुखारा भी कहते हैं, वो ये यहाँ पर आज स्थापित की गई है और ये azad gallery आज बनाई गई है, जो कि एक शहीद चंद्रशेखर आज़ाद को सच्ची श्रद्धांजलि भी कही जाएगी। और यहाँ पर हमारे साथ प्रोफेसर हैं, हम उनसे बात करेंगे। फिर ये बताइए, आज यहाँ पर करी गई है गैलरी स्थापित।
आज का दिन प्रयागराज के लिए बड़ा गौरवशाली दिन है और इलाहाबाद संग्रहालय केवल भारत पे ही नहीं, विश्व के संग्रहालयों में इसकी गणना होती है। और आज की इसकी गणना तो और बढ़ जाती है जब यहाँ पर azad gallery की स्थापना हुई है। इस azad gallery में आज जो चंद्रशेखर आज़ाद की पिस्तौल थी, जिससे जब गोलियां निकलती थी तो गोलियां नहीं, वो तोप के गोले होते थे और उन्होंने उस बंदूक का नाम बड़े प्यार से बमतुल बुखारा रखा था। अंग्रेज़ों को जब पता लगता था कि अंग्रेज़ों ने चंद्रशेखर आज़ाद अपने बमतुल बुखारा से वो फायर कर रहे हैं, तो अंग्रेज़ सैनिकों के हौसले पस्त हो जाते थे। और इसी प्रयागराज भूमि में अमर शहीद चंद्रशेखर आज़ाद, जिन्होंने कसम खाई थी कि वो कभी अंग्रेज़ों के हाथ जिंदा नहीं पकड़े जाएंगे, और जब नाट बाबर ने सैनिकों के साथ घेर लिया और भीषण संघर्ष हुआ और उसमें नाट बाबर घायल हुआ, उनके सैनिक घायल हुए, उनका डीएसपी घायल हुआ और चंद्रशेखर आज़ाद भी घायल हुए। लेकिन लड़ते लड़ते जब आखिरी गोली बची तो जो उनका संघर्ष था वो उनको याद आया और माँ को उन्होंने अंतिम प्रणाम करते हुए कहा कि हे माँ, बस एक ही गोली बची है और मैं अपने उस वचन से प्रतिबद्ध हूं, और कनपट्टी पर उसे सटाकर अपने प्राणों की आहुति दे दी। आज हमारी राज्यपाल आनंदीबेन जी, उन्होंने इसको पुनः azad gallery में प्रतिष्ठापित करके उन्होंने फिर मान बढ़ाया है प्रयागराज का, और प्रयागराज का मान इस azad gallery के स्थापित होने से और भी सुशोभित हो गया है और इसका गौरव बढ़ गया है। प्रोफेसर योगेश्वर तिवारी, सदस्य समिति, इलाहाबाद संग्रहालय।
तो हमारे साथ प्रोफेसर योगेश्वर तिवारी थे, जो कि संघर्ष समिति प्रयागराज के ये सदस्य भी हैं, जिनको राज्यपाल आनंदीबेन की तरफ से मनोनीत भी किया गया है। और आज भव्य तरीके से azad gallery का यहाँ पर जिस तरह से अनावरण हुआ है और लोगों की भी भीड़ देखने यहाँ अब पहुँच रही है। जनता टीवी के लिए सैयद मोहम्मद आमिर, प्रयागराज।
तो वहीं सुभाषपा नेता अरुण राजभर ने एक बार फिर samajwadi party को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने कहा कि रामगोपाल यादव के स्टेटमेंट और पाकिस्तानी नेताओं के स्टेटमेंट में कोई अंतर नहीं है। अरुण राजभर ने कहा कि रामगोपाल यादव जी को आजकल पाकिस्तान की चिंता ज्यादा हो रही है।
नेता प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी का बयान और पाकिस्तान के नेताओं का बयान एक समान दिखता है। samajwadi party को चिंता है अपने वोट बैंक को बनाने की, और पूरे देश में जिस तरीके से पाकिस्तान की नफरत देखा गया है, पाकिस्तान हमारे सरहदों पर हमेशा से हमला करने का प्रयास करता रहा है और samajwadi party के नेता पाकिस्तान की चिंता कर रहे हैं। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी और माननीय ओम प्रकाश राजभर जी हमेशा से देश के सुरक्षा के लिए, देश की हिफाजत के लिए, देश की रक्षा के लिए हमेशा से सोचने का प्रयास किया है। लेकिन samajwadi party के नेता अपने वोट बैंक को मजबूत करने के लिए ये पाकिस्तान प्रेम दिखाते हैं और पाकिस्तान में प्रेम बढ़ा करके पाकिस्तान से दोस्ती करने की बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये साफ जाहिर होता है कि samajwadi party के नेता बिना पाकिस्तान का नाम लिए राजनीति नहीं कर सकते हैं और अपने वोट बैंक को नहीं मजबूत कर सकते हैं। इसीलिए सपा नेता प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी samajwadi party का जो पाकिस्तान प्रेम है वो उजागर हो जा रहा है।
तो वहीं माफिया मुख्तार अंसारी को गैंगस्टर मामले में प्रयागराज हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली। कोर्ट ने मुख्तार अंसारी की जमानत मंजूर कर ली। आपको बता दें कि हाईकोर्ट ने गैंगस्टर मामले में मुख्तार अंसारी की सजा भी निलंबित करने और जमानत अर्जी पर सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रखा था। कोर्ट ने मुख्तार अंसारी की जमानत मंजूर कर ली है, लेकिन कोर्ट ने सजा पर रोक नहीं लगाई है। मुख्तार अंसारी की सजा पर सुनवाई जारी रहेगी।
देखिए, मुख्तार अंसारी को MP MLA special court Ghazipur ने 29 अप्रैल 2023 को 10 साल की सज़ा और 5 लाख की जुर्माना गैंगस्टर एक्ट में किया था। उसमें हम लोगों ने अपील फाइल की थी और साथ में बेल एप्लीकेशन और फाइन स्टे करने के भी एप्लीकेशन थी। तो आज ऑनरेबल कोर्ट ने बेल एप्लीकेशन मंजूर कर ली, फाइन स्टे कर दिया, अपील को अपने नियमित समय पर सुनवाई कराने के लिए आदेश दिया।
प्रधानमंत्री मोदी के 9 साल के कार्यकाल पर तैयार सांग खूब सुर्खियां बटोर रहा है, जिसे लखनऊ के प्रसिद्ध कवि वीरेंद्र वत्स ने लिखा है और गीत को दिव्य कुमार ने अपनी आवाज दी है और संगीत दिया है राजेश सैनी ने। हमारे संवाददाता आयुषी शर्मा की ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
जहाँ न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि जी। आज हम मौजूद हैं वीरेंद्र सर के साथ, जिन्होंने चुनावी माहौल से पहले ही एक गाना लिखा जो कि रिलीज होते ही 2-3 घंटे के अंदर लाखों व्यूज मिले हैं। तो सर से आज हम पूछेंगे कि क्या उनका विचार रहे जब वो ये गाना लिख रहे थे। सर, तो आप जब गाना लिख रहे थे तो क्या विचार आपके मन में चल रहे थे जब आपने ये गाना लिखा?
ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यों से मैं प्रभावित था। उस समय जब उन्होंने एकाएक नोटबंदी की, इसके बाद फिर अयोध्या पर फैसला आने के बाद वहाँ पे जो मंदिर निर्माण का काम शुरू हुआ, तो मुझे लगा कि इन पर कुछ लिखना चाहिए। तो मैंने गीत के हिसाब से नहीं लिखा था, मैंने उनके ऊपर एक कविता लिखी थी। पहले मैंने सोचा कि साहित्यकारों ने बड़े नेताओं के ऊपर और कुछ कविताएं लिखी हैं पहले भी। दिनकर जी ने नेहरू जी पर पूरी पुस्तक लिखी थी, लोक देव नेहरू, देवता का दर्जा उन्हें दिया था। और बाद में हालांकि दिनकर जी भी नेहरू जी से काफ़ी नाराज हो गए थे। और सोहनलाल द्विवेदी जी ने गांधी जी पर ढेर सारी कविताएं लिखी। तो मुझे लगा कि मुझे भी कुछ लिखना चाहिए, तो मैंने वो कविता लिखी थी। पाप सैकड़ों वर्षों का चुटकी में धोता है, मोदी जैसा जननेता सदियों में होता है। इधर बीच में मांग की गई कि उन पे गीत बनना है, तो गीत में पहली लाइन उस तरह की निगेटिव लाइन अच्छी नहीं लगती, तो मैंने वो लाइन चेंज की, उसे कर दिया काटना पड़ेगा, चेंज कर दी, उसे कर दिया भारत माँ का हर सपना पलकों में ढोता है, मोदी जैसा जननेता सदियों में होता है। इसे संगीत दिया है बॉलीवुड के संगीतकार हैं राजेश सोनी, और आवाज है दिव्य कुमार की। दिव्य कुमार ने इसके पहले बाहुबली फिल्म में मनोहारी गाना गाया है, और मिर्जापुर में उनका एक गीत जी करदा बड़ा मशहूर हुआ था, तो आवाज दिव्य कुमार की है।
तो सर, हम जानेंगे आपसे कि आपके बहुत सारे गाने ऐसे भी रिलीज हुए हैं, तो उनके बारे में आपकी क्या प्रेरणा रही है पहले भी?
बहुत पहले 2005 में मैंने भोजपुरी फिल्म के लिए करीब 10 गीत लिखे थे। उसमें फिल्म का नाम था तोहसे प्यार बा, तो उसके सारे गाने मैंने लिखे थे। वो गाने अच्छे भी हिट भी हुए, उसमें यूट्यूब पर उपलब्ध हैं। उसके बाद फिर बीच में हिंदुस्तान की नौकरी में रह गए, फिर गाने बीच में छूट गए, फिर नौकरी से मुक्ति मिलने के बाद नए सिरे से चीज़ें शुरू हुई हैं। अब Uttar Pradesh सरकार के लिए मैंने कई गाने लिखे। चौरी चौरा और सुहेल देव पर Uttar Pradesh सरकार ने विशेष कार्यक्रम किए जिसमें मोदी जी भी जुड़े थे, उनके थीम सॉन्ग मैंने लिखे। इसके अलावा Uttar Pradesh की गणतंत्र दिवस की जो दिल्ली में झांकियां निकलती हैं उनके गाने मैंने लिखे। वो गाने, उन गानों की वजह से झांकियों को प्रथम पुरस्कार मिला। देश में पहली बार Uttar Pradesh की झांकियों को लगातार 2 साल प्रथम पुरस्कार मिला।
मैं आयुषी शर्मा, कैमरामैन आशीष के साथ, जनता टीवी, लखनऊ।
और इस बीच आपको बड़ी खबर से रूबरू करा दें, बड़ी और अहम जानकारी मथुरा से सामने आ रही है, जहां पर प्रशासन का बुलडोजर चला है। 4 दुकानों पर चला है प्रशासन का बुलडोजर। बिना स्वीकृति के ये दुकानें बनी हुई थी जिन्हें ध्वस्त किया गया। अवैध निर्माण करने वालों में भी कहीं ना कहीं इस पूरी कार्रवाई के बाद हड़कंप मच गया है। करीबन 200 से ज्यादा संचालकों को नोटिस थमाया गया है। इसमें अवैध होटल, रिजॉर्ट संचालकों को नोटिस देने की कार्रवाई अमल में लाई गई है।